नमस्ते दोस्तों मम्मी की दुनिया में आपका स्वावगत है आज हम उरत दाल का और भत्वा वाला का हम बड़ी बनाना आपको बताएंगे इसके लिए हमने उरत दाल को एक किलो रात में भींगो दिया था इसे सुबो में साथ परके मिकसर में इसे पीछ लिया है भत्वा को हमने काट कर इसे हम मिकसर में इसे भी पीछ लिया है इससे बारिक हो जाने पर बड़ी बहुत अच्छा बनता है उसके बाद हम इसमें अब इसको हम मिक्स कर लेते हैं उसके बाद हम इसमें हींग डालेंगे इसके बाद इसे हम खुब फेट लेंगे और फेटने के बाद इसे हम दस मिनट इसे हम छोड़ देंगे यह खुब फूल जाता है तब इसके बाद हम इसमें नीठा सोडा डालके थोड़ा सा इसे हम बड़ी बनाएंगे तो फिर हम आगे आपको हम दिखाएंगे अब इसमें हम मीठा सोडा डाल देते हैं अब इसे हम पुरा मिला लेंगे अब इसे हम चोटा चोटा इसे हम बड़ी बनाएंगे इसे आप बड़ी भी कहिए और दोड़ी भी कहिए अब बड़ा बड़ा ही बना रहे हैं फूल के एकदम बनाने में फूल के खूब बड़ा होता है तो खाने में अच्छा लगता है यह भद्वा और उरी डाल का अदोड़ी बन कर तयार हुआ है यह मेरा तरीका आप लोग को कैसा लगा अगर अच्छा लगा होती इसे लाइक और सब्क्राइब कर दीजिएगा और फिर मिलेंगे एक नएट वीडियो के साथ तब तक लिए ठैंक यू